कुछ बातें बयां करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है, पर आज सुशांत सिंह की आखिरी फिल्म Dil Bechara देखकर काफ़ी अजीब सा लगा। मैंने शायद ही आज तक कोई ऐसी फिल्म देखी होगी जिसमें मुझे हर वक्त या काफ़ी हद तक ऐसा लग रहा था कि बस यही है, यही आखिरी फिल्म है, इसके बाद और कुछ नहीं। ख़ासतौर से शायद इसलिए भी क्योंकि फिल्म के अंदर भी ज़िंदगी और मौत का काफ़ी जिक्र है, उसके अंदर भी फिल्म्स के बारे में काफ़ी बातचीत है और खुल के जीना और इश्क की बातें होती हैं। तो एक तरह से देखा जाए तो काफ़ी शानदार आखिरी फिल्म, और दूसरी तरह से देखा जाए तो काफ़ी अलग अनुभव। मुझे नहीं लगता ऐसा अनुभव पहले कभी हुआ है एक फिल्म देखने के बाद। इस तरीके का मेटा रियलाइजेशन जिसे कहते हैं कि आप फिल्म में भी हैं, आप बाहर भी हैं और फिल्म में जो हो रहा है उसको आप बाहर के नज़रिए से भी देख रहे हैं। तो सिर्फ आर्टिस्टिक नज़रिए से देखना मेरे हिसाब से पूरा नहीं होगा, इसमें और भी चीज़ें चल रही हैं। आप देखना चाहो तो देख सकते हैं, अच्छी फिल्म है, कहानी भी अच्छी है, म्यूज़िक ए आर रहमान का हमेशा ही लाजवाब रहता है। काफ़ी विचित्र अनुभव, काफ़ी दिलचस्प अनुभव। Dil Bechara.